हेलो एवरीवन, नमस्कार, प्रणाम सभी को। आज के इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूं class 12th history का चैप्टर फर्स्ट ईंट मनके तथा अस्थियां हड़प्पा सभ्यता। तो इस चैप्टर को हम लोग फुल एक्सप्लेनेशन के साथ अभी वो भी बिल्कुल आसान भाषा में पढ़ने वाले हैं दोस्तों, तो ध्यानपूर्वक आप कंसेप्ट को समझिएगा। चैप्टर शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, क्लास ट्वेल्थ का जो आपका इतिहास का सिलेबस है इसमें आपको टोटल जो पढ़ना है दोस्तों वो टोटल आपके पंद्रह चैप्टर्स हैं। कितने चैप्टर? टोटल पंद्रह चैप्टर पढ़ना है, जिसमें से कि चार चैप्टर आपका जो है वो प्राचीन भारत के इतिहास से संबंधित है। चार चैप्टर किससे संबंधित है? तो प्राचीन भारत के इतिहास से संबंधित है, जिसमें से कि आज जो आपका पहला चैप्टर हम लोग पढ़ने जा रहे हैं ईंट मनके तथा अस्थियां हड़प्पा सभ्यता। और मैं आपको शुरू करने से पहले बतला दूं कि मैं जितने भी टर्म्स को अभी डिस्कस करूंगा फुल बेस्ड ऑन एनसीईआरटी, यानी कि जो भी एनसीईआरटी सिलेबस को फॉलो करते हैं उन सभी के लिए ये जो आज का क्लास है अत्यंत महत्वपूर्ण है। और मैं सारे विषय को एनसीईआरटी को ही कर रहा हूं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे जो होते हैं वो रेफरेंस बुक मतलब जो साइड बुक होते हैं उससे भी अपनी तैयारी को करते हैं। तो मैं आपको उन बच्चों को भी बतला दूं शुरू में ही कि देखिए चैप्टर्स का नाम आपका थोड़ा सा चेंज हो सकता है, कहीं आपको हड़प्पा सभ्यता देखने के लिए केवल मिल जाता है तो एनसीईआरटी ने इसका नाम रखा है ईंट मनके तथा अस्थियां हड़प्पा सभ्यता, इस तरह से नाम रखा है। तो कंटेंट आपको वही मिलेगा, बस थोड़ा सा नाम मतलब जितने भी बुक में देखिएगा थोड़ा थोड़ा जो हेडिंग होता है वो चेंज रहता है, तो आपको टेंशन नहीं लेना है। फुल जो मैं अभी आपको करा रहा हूँ वो पूरा का पूरा एनसीईआरटी बेस्ड है। तो चलिए इस चैप्टर को शुरू करने से पहले बहुत ही एक इंपॉर्टेंट, जैसे देखिए इतिहास में क्या होता है कि हम लोग पास्ट मतलब जितनी भी बीती हुई बातें होती है उन सभी को पढ़ते हैं, पढ़ते हैं कि नहीं? तो इसमें आपको जो डेट्स हैं यानी कि तिथि जो है उनकी समझ आपको होनी चाहिए। तो तिथियों की समझ होनी चाहिए, क्योंकि दो तरह के आपके डेट आपने देखा होगा। एक ऐसा आपने देखा होगा जैसे कोई निश्चित रहता है, जैसे अपने अब भारत कब आज़ाद हुआ तो उन्नीस सौ सैंतालीस में, और बहुत सारी चीज़ों में आपने देखा होगा कि एक हज़ार साल पहले की बात है, दो हज़ार साल पहले की बात है, ऐसा आपने गौर किया होगा ना। तो दो तरह के डेट्स आपको देखने के लिए मिलते हैं। तो चलिए पहले तिथियों की समझ के बारे में हम लोग थोड़ा सा अपना माइंड जो है डेवलप कर लेते हैं। और वैसे भी एनसीईआरटी ने भी शुरू फर्स्ट पेज में ही आपको ये पढ़ाया है, ठीक ना। देखिए पहले क्या था, यहाँ पर मैं आपको बता दूं, जब ईसा मसीह का जन्म हुआ तो उसको जीरो ईयर मान लिया गया। ईसा मसीह का जब जन्म हुआ तो उसको जीरो ईयर मान लिया गया, और ईसा मसीह के जन्म के पहले का जो टाइम था उसको ईसा पूर्व कहा गया, और ईसा मसीह के जन्म के बाद वाला जो टाइम आया दोस्तों उसको ईस्वी कहा गया। क्लियर समझिएगा, ईसा मसीह का जब जन्म हुआ था उसको क्या माना गया तो जीरो ईयर मान लिया गया, और ईसा मसीह के जन्म के पहले वाले टाइम को ईसा पूर्व कहा गया, और उसके बाद वाले टाइम को ईस्वी कहा गया। इसी को अंग्रेजी में ईसा पूर्व को अंग्रेजी में लोग बीसी भी कहते हैं या बीसीई भी कहते हैं। बीसी बोले तो बिफोर क्राइस्ट यानी कि ईसा मसीह के जन्म के पहले, और बीसी मतलब बिफोर कॉमन ईरा भी, इसको लोग दो नाम से जानते हैं। तो ध्यान रखिएगा, बीसी लिखा रहे चाहे बीसी लिखा रहे तो आपको टेंशन नहीं पालना है। मतलब हो गया कि ईसा मसीह के जन्म के पहले, यानी इसको बोल सकते हैं ईसा पूर्व। क्लियर। और ये घटते क्रम में होता है, जैसे हड़प्पा सभ्यता हम लोग जो चैप्टर पढ़ने वाले हैं इसका सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी दिया गया आपका 2600 ईसा पूर्व से लेकर 1900 ईसा पूर्व। देखिए ये क्या है, घटते क्रम में ज्यादा से कम की ओर जा रहा है कि नहीं, 2600 ईसा पूर्व से लेकर 1900 ईसा पूर्व, यानी कि ज्यादा से कम, तो ज्यादा से कम को ही तो हम लोग घटते क्रम कहते हैं। इधर देखिए एनो डोमिनी, इसको एडी, ईस्वी को हम लोग एडी के नाम से जानते हैं या सी भी कहा जाता है, सी भी कहा जाता है, जिसको कॉमन ईरा इसका फुल फॉर्म होगा। और ये हमेशा बढ़ते क्रम में होता है, मतलब इधर से देखिए तो कम से ज्यादा की ओर ये आपका बढ़ते जा रहा है। जैसे इधर देखिए आप उन्नीस सौ सैंतालीस से 2023 मैंने इसलिए लिखा क्योंकि अपना देश उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हुआ था, तो याद रखने के लिए, समझाने के लिए मैंने इस कंसेप्ट को यहाँ पे लाया। तो ये जो होता है ईस्वी आपका बढ़ते क्रम में होता है और जो ईसा पूर्व होता है ये आपका हमेशा जो होता है वो घटते क्रम में होता है, तो ध्यान रखिएगा। अब आइए थोड़ा सा हम लोग इसे विस्तार पूर्वक समझने का प्रयास करते हैं। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि ईसा पूर्व को आप शॉर्ट में मतलब अंग्रेजी में बीसी से डिनोट करेंगे और ईस्वी को एडी से डिनोट किया जाता है, ठीक है। एनो डोमिनी और बिफोर क्राइस्ट हो गया। लेकिन दोस्तों अब इसको थोड़ा सा और विस्तार समझिए, क्योंकि देखिए तिथियों की समझ आपके पास होनी चाहिए। इतिहास में तिथियों का ही तो खेल है। कहा जाता है, अभी आपसे पूछा जाएगा कि हड़प्पा सभ्यता का काल बताओ तो बोलिएगा कि छब्बीस सौ ईसा पूर्व पहले की बात है, है कि नहीं? तो ये समझ आपके पास होनी चाहिए। देखिए जीरो ईयर माना गया जब ईसा मसीह का जन्म हुआ, उसी के टाइम को जीरो ईयर माना गया। और जो ईस्वी होता है आपका वो बढ़ते क्रम, जैसे उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद दो हज़ार तेईस आया था, अड़तालीस उनचास पचास ऐसे आया ना। तो एग्जाम्पल के तौर पर जैसे यहाँ सौ से हम लोग स्टार्ट करते हैं तो ग्राफ तो सभी को आता ही है, यहाँ पर आपका एक हज़ार, फिर यहाँ पर पंद्रह सौ और यहाँ पर आपका कितना हो गया दो हज़ार, ठीक है। और अभी हम लोग तो 2023 में जी ही रहे हैं, है कि नहीं जी? तो 100, 500, 1000, 1500, 2000 ये आपका बढ़ते क्रम में जा रहा है, तो इसको ईस्वी हम लोग कहते हैं, क्लियर। यानी कि जो बढ़ते क्रम में जाता है उसको हम लोग ईस्वी, ठीक है, यानी ईसा मसीह के जन्म के बाद वाला काल। और ईसा पूर्व को कैसे डिनोट करेंगे, तो इधर से 100 आपका, इधर से मतलब घटते क्रम हो गया 100, 500, उसी तरह से लिख दीजिए आप यहाँ पर एक हज़ार, पंद्रह सौ और यहाँ पर आपका दो हज़ार और दो हज़ार, दो हज़ार ईसा पूर्व और दो छब्बीस सौ ईसा पूर्व की तो कहानी है आपकी हड़प्पा सभ्यता की, ठीक है। तो ये टर्म्स आपने समझा किस तरह से ये जाता है, ये इस तरह से जाएगा, है कि नहीं, मतलब स्ट्रेट ये इस तरह से जाएगा। अब एक और मतलब आपके समक्ष कंसेप्ट मतलब है कि जो आप में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, जैसे देखिए आपको कोई पूछता है, जैसे एग्जांपल के टर्म्स में कि उन्नीस सौ सैंतालीस में अपना देश आज़ाद हुआ और अभी 2023 चल रहा है, तो बताओ कि अपने देश को आज़ाद हुए कितना साल हुआ। तो आप सिंपल क्या करते हैं कि 2023 को ऊपर लिखते हैं और 2023 को ऊपर लिखते हैं, उन्नीस सौ सैंतालीस को नीचे लिखते हैं और इसमें माइनस कर देते हैं। माइनस कीजिए, तेरह में से सात गया तो छः बच गया और ग्यारह में से चार गया तो सात और नौ में से नौ ये खत्म हो गया, यानी कि छिहत्तर वर्ष हो गए, हो गया ना। तो ये समझिएगा। अब यहाँ पर मतलब क्या करते हैं, करेंट ईयर्स में से जो आपको निकालना होता है एडी को माइनस कर देते हैं, है कि नहीं, ये आपने समझा।
और अगर मान लीजिए कि ईसा पूर्व वाला, जैसे कोई आपसे पूछ दे कि बताओ छब्बीस सौ ईसा पूर्व पहले की कहानी है तो आज से कितना साल पहले की कहानी है, है कि नहीं, तो इसको कैसे निकालिएगा? इसको निकालने का सबसे बेहद आसान तरीका है, अभी करेंट ईयर कितना चल रहा है, तो देखिए छब्बीस सौ जो ईसा पूर्व था और करेंट दो हज़ार तेईस चल रहा है ना, तो इसको ऐड कर दीजिए, तीन हो गया, दो हो गया, छः हो गया, चार, यानी छियालीस सौ तेईस साल पहले की बात है। ये जो घटना है हड़प्पा सभ्यता की घटना कब है, छियालीस सौ तेईस साल पहले की बात है। और ये देखिए छब्बीस सौ ईसा पूर्व से लेकर उन्नीस सौ ईसा पूर्व, ये एनसीईआरटी द्वारा मान्यता प्राप्त काल है, इसके बारे में मैं अभी आपको आगे समझाऊंगा। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और हड़प्पा सभ्यता जो अपना चैप्टर है उस पर आते हैं। ये तो थोड़ा सा मैंने आपको तिथियों के लिए बेसिक सा कंसेप्ट बताया कि किस तरह से आप तिथियों की समझ कर सकते हैं। अब आते हैं हम लोग अपने मुख्य टॉपिक पे। हमारा जो मुख्य टॉपिक है, जो हड़प्पा सभ्यता वाला टॉपिक है, तो चलिए आते हैं हम लोग। और सबसे पहले तो यही जानते हैं दोस्तों कि आखिरकार ये सभ्यता जो होती है, सभ्यताएं क्या होती है, what do you mean by civilization या what is civilization. तो कहता क्या है, देखिए सारे notes यहाँ पे बनाए गए हैं और ये जो notes है आपके जब चैप्टर फुल फिनिश्ड हो जाएगा तो अपने Telegram Channel पे आपको उपलब्ध करा दिया जाएगा। देखिए क्या होती है सभ्यताएं, तो बात कर ले हम लोग सभ्यता के बारे में। तो कहा जाता है कि सभ्यता का संबंध भौतिक इतिहास से है, जैसे खान पान, रहन सहन, रीति रिवाज, मकान, रोड इत्यादि जो दृश्य विजुअल हो, जिसे हम लोग देख सकते हैं, उसी को हम लोग सभ्यता कहते हैं। और उसी प्रकार की एक सभ्यता हड़प्पा सभ्यता है, जिसके बारे में आपको पढ़ना है। ऐसे बहुत सारी सभ्यता थी। आ, कहा जाता है कि जो सभ्यताएं होती है वो भिन्न भिन्न जगह पे अलग अलग हो जाती है। जैसे अपनी भारत की सभ्यता कुछ और है, चीन की सभ्यता कुछ और है, पाकिस्तान की सभ्यता कुछ और है, है कि नहीं? तो ये ध्यान देना है आपको। दो देशों की सभ्यता जो होती है वो अलग अलग हो सकती है, बिल्कुल। कुछ सभ्यताओं का उदाहरण आपको यहाँ पे दिया गया है, जैसे आपके मिस्र की सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता, चीन की सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता जिसके बारे में करंटली अभी हम लोग पढ़ेंगे, सिंधु घाटी की सभ्यता। और देखिए ये कोई ट्वेल्थ आपका बोर्ड है, ऐसा नहीं कि आपको केवल ऑब्जेक्टिव प्रश्न पढ़ लिए हो गया, क्योंकि आपको शॉर्ट क्वेश्चन भी लिखने के लिए आता है, लॉन्ग क्वेश्चन भी लिखने के लिए आते हैं। तो ऐसा नहीं है कि आप ट्रिक के जरिए पढ़ लेंगे या क्या कुछ, ट्रिक के जरिए मुझे भी पढ़ाने आता है, लेकिन पूरा आपको क्या करना है, इस तरह से प्रिपेयर करवाना है कि आप एग्जामिनेशन में जाएं या आप जब क्वेश्चन आंसर करें तो आप अच्छे से आंसर को लिख सकते हैं। क्लियर? तो ये सभ्यता के बारे में हम लोग ने जाना कि सभ्यता क्या होती है, मतलब जो विजिबल हो हमें। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैंने मिस्र की सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता, ये सब मैंने एक्सप्लेन किया। अब आते हैं हम लोग अपने जो हमारा मेन टॉपिक है, मुख्य जो हमारा मुद्दा है कि हड़प्पा सभ्यता क्या है, हड़प्पन सिविलाइजेशन के बारे में। तो दोस्तों कुछ सभ्यताओं के उदाहरण पहले देख लीजिए। हड़प्पा सभ्यता को शुरू करने से पहले, हड़प्पा सभ्यता से पहले मेसोपोटामिया की सभ्यता, मिस्र की सभ्यता, यूनान की सभ्यता, रोम की सभ्यता और चीन की सभ्यता, इन सभी सभ्यताओं को सबसे प्राचीन सभ्यता का दर्जा दिया गया था। लेकिन जैसे ही हड़प्पा सभ्यता के बारे में पता चला तो कहा गया कि नहीं, जो विश्व की जो सबसे प्राचीन सभ्यता है वो ये नहीं है। मतलब इसका मानना जो था वो मेसोपोटामिया की सभ्यता, ये सब मतलब इसको गलत कर दिया गया। जैसी सभ्यताओं को विश्व की प्राचीन सभ्यता माना जाता था, ये सब मेसोपोटामिया की जो सभ्यता हो गई, मिस्र की जो सभ्यता हो गई, यूनान की जो सभ्यता हो गई, तो इन सभी सभ्यताओं को विश्व की सबसे प्राचीन सभ्यता का दर्जा दिया गया था। लेकिन दोस्तों, लेकिन याद रखिए 1920 के दशक, अब दशक का मतलब समझिएगा, यहाँ पर एक कंसेप्ट आया है दशक, तो दशक का मतलब आप समझिएगा, ऐसा नहीं कि आपको ना समझ में आए। देखिए दशक का मतलब क्या होता है कि 10 सालों का टाइम, 1920 कहा मैंने, तो 1920 से लेकर 1930 का जो टाइम पीरियड हुआ उसी को दशक कहा गया। देखिए 1920 से लेकर 30 तक का जो टाइम हुआ, ठीक ना, तो 1920 से 1930 के बीच में क्या हुआ, एक सभ्यता अननोन सिविलाइजेशन की खोज की गई और इसी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता कहा गया और ये विश्व की सबसे पुरानी सभ्यता इसके माना गया। मैं बतलाऊंगा कि इस सभ्यता का खोज भी कब हुआ, आ, कब मतलब हड़प्पा का खोज हुआ, क्या कुछ आगे हम लोग पढ़ेंगे। अभी इतना याद रखिए 1920 के दशक में इस अज्ञात सभ्यता की खोज हुई थी और इसे हड़प्पा सभ्यता का नाम दिया गया। 1921 ईस्वी में हुआ था। देखिए सबसे छोटा सा टर्म्स इसको मैं समझाने से पहले डिस्कस करना चाह रहा था जिससे कि आपको समझ में आ जाए। देखिए जब प्राचीन इतिहास हम लोग पढ़ते हैं तो प्राचीन इतिहास के बारे में हमें जितनी भी जानकारियां मिलती है, लगभग जानकारियां, वो सब क्या होते हैं, पुरातत्व पर आधारित होते हैं। अब पुरातत्व क्या होता है, तो पुरातत्व वैसे वस्तुएं होते हैं दोस्तों, पूरा का मतलब होता है पुराना, तत्व का मतलब होता है एलिमेंट, मतलब पुराने एलिमेंट। जैसे मान लीजिए कि कोई भी चीज़ हमारे पूर्वजों द्वारा यूज किया गया जो नॉन बायोडिग्रेडेबल हो, तो उन चीज़ों को अगर हम लोग कुछ साल बाद भी अगर देखेंगे तो वो थोड़ा सा क्षय हुआ होगा, खराब हुआ होगा, लेकिन वो हम उसके कुछ ना कुछ हमें साक्ष्य प्राप्त हो जाएंगे। तो वैसी सारी वस्तुएं जिसके हमें साक्ष्य प्राप्त होते हैं, सोर्सेस मतलब एक तरह से, तो जो पुराने सोर्सेस होते हैं उसी के आधार पर हम लोग क्या करते हैं, इतिहास को जानने का प्रयास करते हैं और उसी को पूरा वस्तु कहते हैं या पुरातत्व आप समझ सकते हैं। क्लियर? तो ये जो पूरा का पूरा हड़प्पा सभ्यता एक तरह से कह सकते हैं हम लोग कि जो हमें साक्ष्य मिले हैं ना, जो हमें साक्ष्य मिला उसी के आधार पर वर्णन किया गया, मतलब एक तरह से मन ग्रंथ है, कह सकते हैं ना मन ग्रंथ है, मतलब जो भी साक्ष्य मिला, अगर घोड़ा का पुतला भी मिल गया, घोड़ा का अगर मतलब थोड़ा सा घोड़ा के बारे में मूर्ति भी मिल गया घोड़ा का ना छोटा सा, तो कहा गया कि नहीं इन लोगों को घोड़े के बारे में ज्ञान था, ये लोग घोड़ा पाल पालते थे। अब पालते थे कि नहीं पालते थे कोई मैटर नहीं है, लेकिन अब कहा गया, तो ये सब साक्ष्य के आधार पे आपका किया गया है। तो फिलहाल 1920 के दशक में जो ये माना जा रहा था इससे पहले कि जो मेसोपोटामिया की सभ्यता, मिस्र की सभ्यता, यूनान की सभ्यता या चीन की सभ्यता सबसे पुरानी सभ्यता है, प्राचीन सभ्यता है, इसको गलत किया गया और ये जो हड़प्पा सभ्यता हुआ इसे सबसे पुरानी सभ्यता करार दिया गया, माना गया। अब बात आती है कि हड़प्पा सभ्यता की जो खोज हुई थी दोस्तों, जिसके बारे में अभी मैं चर्चा कर रहा था, मैंने आपको बोला भी कि 1920 के दशक, यानी कि अब समझ लीजिए भारत की मैं आपको बात करूं तो देखिए भारत में सर्वप्रथम 1861 ईस्वी में पुरातत्व विभाग की स्थापना हुई थी और अलेक्जेंडर कनिंघम साहब को इसका डायरेक्टर जनरल बनाया गया था। और फिर क्या हुआ था कि इसके बाद अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में पूरे भारत में पुरातत्व मतलब पुरातात्विक उत्खनन के लिए भारत में जोर दिया गया था। और 1902 में 1902 ईस्वी में सर जॉन मार्शल के दोस्तों इसका डायरेक्टर जनरल बनाया गया था और इन्हीं के दरमियान जो हुआ था ये हड़प्पा सभ्यता का खोज हुआ था, ठीक है, इनके ही नेतृत्व में। तो अभी हम लोग इस पे भी डिस्कस करेंगे। देखिए सबसे पहले जो है हड़प्पा के बारे में किसी ने बताया था तो 1826 ईस्वी में चार्ल्स मैसन साहब द्वारा बताया गया था। किनके द्वारा? देखिए सबसे पहले अगर बात की जाए, सबसे पहले दोस्तों तो 1826 ईस्वी में चार्ल्स मैसन ने इसके बारे में कहा। और फिर जब क्या हुआ था कि जब दो मतलब अधिकारी थे, जिनको ब्रंटन बंधु के नाम से आप जानते हैं, एक जॉन ब्रंटन थे और विलियम ब्रंटन, ये सब लाहौर से कराची के बीच में जब रेलवे लाइन बिछा रहे थे, कब? अठारह सौ छप्पन ईस्वी में, ये भी याद रखिएगा, तब इनको क्या हुआ, कुछ ईंटें मतलब देखने के लिए मिला, बहुत अच्छी अच्छी ईंटें देखने के लिए मिला, जिसका इन लोगों ने उपयोग रेलवे लाइन बिछाने में भी किया था। तो ये टर्म्स को समझेंगे। तो फिलहाल हमारा जो पॉइंट था, मुद्दा था, मैंने थोड़ा ज़्यादा ही आपको अभी यहाँ पे एक्सप्लेन किया, तो जो मुद्दा था उस मुद्दे पे आते हैं। और ध्यान रखिए, मैं बार बार ये कह रहा हूँ, आपको चेता रहा हूँ, कहने का मतलब आपको आगाह कर रहा हूँ कि ये कोई आपका कॉम्पिटेटिव एग्जाम नहीं है, आपको बोर्ड देना है, तो आपको सारे कंसेप्ट ध्यान में रखने होंगे, ठीक है, सारे कंसेप्ट ध्यान में रखने होंगे, ऐसा नहीं केवल ऑब्जेक्टिव पढ़ना है। तो देखिए लगभग एक सौ पैंसठ साल पहले, मतलब अठारह सौ छप्पन की मैं बात कर रहा हूँ, सड़सठ साल हुआ, एक सौ सड़सठ, मैंने एक सौ पैंसठ लिखा है, तो लगभग एक सौ पैंसठ साल पहले पंजाब, जो कि अभी पाकिस्तान में है, आ, में पहली बार रेलवे लाइनें बिछाई जा रही थी और कुछ स्थानों पर खुदाई का कार्य चल रहा था। वही मैंने आपको बताया ना, कराची से लाहौर वाला कार्य के दौरान कुछ इंजीनियरों को अचानक हड़प्पा पुरा स्थल के अवशेष मिले, तब तक वह नहीं जान सके कि यह हड़प्पा स्थल है। हालांकि 1826 ईस्वी में ही 1826 ईस्वी में चार्ल्स मैसन साहब ने इसके टीले के बारे में उल्लेख किया था, लेकिन किसी ने उतना गौर नहीं किया, क्योंकि आपको तो पता ही है, अपने अभी मैंने आपको बताया कि हमारे यहाँ तो अठारह सौ बहत्तर के बाद ही तो पुरातत्विक विषय पर खोज कराने का कार्य ही किया गया। और 1902 में जब सर जॉन मार्शल को बनाया गया था, उन्हीं के नेतृत्व में क्या हुआ, तो इस सभ्यता का जो हुआ पहली बार पता लगाया गया दोस्तों। क्लियर? तो याद रखिएगा। अगला आती है कि हड़प्पा सभ्यता के खोज के बारे में बात करें तो हड़प्पा सभ्यता की खोज जॉन मार्शल के नेतृत्व में दयाराम साहनी द्वारा 1921 में की गई, जब उन्होंने हड़प्पा स्थल की खुदाई का कार्य आरंभ किया था। ठीक है, और माधव स्वरूप वत्स नाम के भी एक व्यक्ति थे जिन्होंने कि इस का आरंभ, मतलब इसकी खुदाई में आरंभ में उन्होंने अपना थोड़ा योगदान दिया था, इसलिए कभी-कभी कहीं-कहीं किसी-किसी बुक में आपको उनका भी नाम देखने के लिए मिलता है, लेकिन मुख्य रूप से दयाराम साहनी का ही नाम आता है, ठीक ना। तो देखिए हड़प्पा सभ्यता की खोज सर जॉन मार्शल के ही नेतृत्व में दयाराम साहनी द्वारा कब, तो 1921 में किया गया। ध्यान रखिएगा 1921 में किया गया था। और जस्ट इसके एक साल बाद 1922 में राखल दास बनर्जी के नेतृत्व में एक अन्य प्रमुख स्थल मोहनजोदड़ो, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है, ध्यान रखिएगा। ये मोहनजोदड़ो जो आपका नाम है बहुत इंपॉर्टेंट है। मोहनजोदड़ो की खोज जो हुई थी वो हुई, और इस नए स्थल के प्रकाश में आने के बाद यह मान लिया गया कि यह सभ्यता सिंधु नदी की घाटी तक ही सीमित है और इसका नाम सिंधु घाटी सभ्यता रखा गया। ठीक है, इसका नाम सिंधु घाटी सभ्यता पड़ा, नाम पड़ा इसका, ठीक ना, सिंधु घाटी के बगल में होने के कारण। तो 1922 में राखल दास बनर्जी के नेतृत्व में मोहनजोदड़ो का उत्खनन हुआ। 1921 में दयाराम साहनी के नेतृत्व में क्या हुआ, तो हड़प्पा का उत्खनन हुआ, हड़प्पा सभ्यता के बारे में पता चला। और 1924 में देखिए 1921, 1922 और 1924 में भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण के जो महानिदेशक सर जॉन मार्शल थे, उन्होंने पूरे विश्व के सामने ये भंडाफोड़ दिया, पूरे विश्व के सामने उन्होंने चिल्ला चिल्ला कर ऐलान कर दिया कि हम लोगों ने एक नई सभ्यता की खोज कर डाली है, उन्होंने घोषणा कर दिया। समझ में आ गया आपको। इस प्रकार हड़प्पा सभ्यता का काल एनसीईआरटी बुक के अनुसार 2600 ईसा पूर्व से 1900 ईसा पूर्व माना जाता है। इसमें भी अनेक जो आपके इतिहासकार हैं उनका क्या है तो मतभेद है। ठीक है, कोई कहता है नहीं आप लूसेंट का बुक पढ़िएगा तो सत पच्चीस सौ से सत्रह सौ पचास आपको पढ़ने के लिए मिलता है। तो आपको एनसीईआरटी के रूल पे चलना है क्योंकि एनसीईआरटी आपके लिए सर्वे सर्वा है, तो आप इसकी बातों को मानेंगे। क्लियर ना। तो छब्बीस सौ ईसा पूर्व से आप उन्नीस सौ ईसा पूर्व भी याद रखिएगा। क्लियर। अगला देखिएगा, ये देखिए थोड़ा सा मैंने कुछ टर्म्स आपके लिए लाए हैं, इन टर्म्स पे आप थोड़ा सा फोकस कर लेंगे। जैसे ये आपके लिए है, खुद से पढ़ के ध्यान दे लीजिएगा। जैसे कहता क्या है कि देखिए 1921 में हड़प्पा जो कि रावी नदी के तट पे है, दयाराम साहनी ने किया था। 1922 में मोहनजोदड़ो की खोज हुई जो कि सिंध नदी के तट पे अभी वर्तमान में पाकिस्तान के लड़काना जिले में है, और इसका खोज किसने किया, नेतृत्व किसने किया, तो राखालदास बनर्जी ने। इसी तरह से सबका यहाँ पे दिया गया, आप थोड़ा देख लेंगे। आगे आते हैं तो हड़प्पा सभ्यता के बारे में अन्य महत्वपूर्ण जानकारियां भी यहाँ पर दी गई है। ठीक है, तो हड़प्पा सभ्यता, इस सभ्यता के अन्य नामों से भी जाना जाता है, जैसा इसका नाम हो गया दोस्तों सिंधु घाटी की सभ्यता भी कहा जाता है, सिंधु सभ्यता और हड़प्पा सभ्यता, इन शब्दों का अर्थ एक ही है, मतलब सिंधु घाटी सभ्यता भी, सिंधु सभ्यता भी। आगे चलकर मैं आपको बतलाऊंगा कि आखिरकार इस सभ्यता का नाम सिंधु घाटी सभ्यता क्यों पड़ा, हड़प्पा सभ्यता क्यों पड़ा, क्योंकि वो आगे की बात है, आगे समझेंगे हम लोग। जब इस सभ्यता के बारे में यह प्रमाण मिले कि सिंधु नदी घाटी की जो सीमाएं हैं वो दूर दूर तक फैली हुई है, उदाहरण के तौर पर राजस्थान, हरियाणा, पूर्वी पंजाब और गुजरात आदि, तब इस सभ्यता को सही नाम से जानने के लिए हड़प्पा सभ्यता का नाम का प्रयोग किया गया, जो कि एक भौगोलिक रूप को में दर्शाता था। और देखिए पुरातत्व में ये नियम है कि जो पहले आपका जो जगह मिल जाए, जो हर चीज़ का कुछ ना कुछ नियम होता है, जो पहले आपका कुछ भी चीज़ जैसे शहर मिले या नगर मिले तो उसी के नाम पे उसका जो होता है नामकरण किया जाता है, इसीलिए इसका हड़प्पा नाम पड़ा। और क्योंकि ये पहला खोजा गया था और पुरातत्व में ये नियम भी होता है। अभी मैंने आपको बोला कि बताऊंगा, पुरातात्विक साहित्य में किसी अज्ञात अननोन सभ्यता का नामकरण उस स्थल के नाम पर कर दिया जाता है जहाँ पहले से उसे पहचाना जाता है, और इसी कारण इस सभ्यता का नाम हड़प्पा सभ्यता पड़ा। तो कोई आपसे पूछे कि बताइए इस सिंधु घाटी सभ्यता का नाम हड़प्पा सभ्यता क्यों पड़ा, तो आपको ध्यान देना होगा क्योंकि पुरातात्विक साहित्य में क्या होता है, पुरातात्विक साहित्य में क्या होता है कि अज्ञात अननोन सभ्यता का नामकरण उस स्थल के नाम पर कर दिया जाता है जहां पहले पहले उसे पहचाना जाता है। क्लियर? और इसी कारण से इस सभ्यता का नाम आपका हड़प्पा सभ्यता पड़ा। क्लियर ना? अगला देखिएगा टर्म, यहाँ पर लाइट का बहुत ज़्यादा इशू है ना जी, जिगजैग करते रहता है, कभी कम तो कभी ज़्यादा। चलिए कोई ना। भारतीय उपमहाद्वीप में इस सभ्यता के लगभग अभी एक हज़ार से भी अधिक स्थलों का पता चल चुका है। इन सभी स्थलों में से केवल छह को ही नगर की संज्ञा दी गई है, याद रखिएगा। और छह आपके मतलब ऐसे बहुत सारे हैं, लेकिन जो आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में छः से सवाल आता है, कंपटीशन एग्जाम में नौ स्थलों से सवाल आता है, लेकिन बोर्ड एग्जाम में मात्र आपके छः स्थलों से ही सवाल पूछे जाते हैं। तो उन स्थलों पर अभी हम लोग देख लेंगे। जैसे आपका है यहाँ पे हड़प्पा हो गया, मोहनजोदड़ो, चन्हुदड़ो, आपके लोथल, कालीबंगा और बनावली। मैं चाहूँ तो इन सब टर्म्स को लिख कर भी समझा सकूँ, लेकिन क्या होता है उससे समय लगता है, इसलिए पहले से मैं थोड़ा रिप्रेजेंट करता हूँ, ऐसे में आपका कोई पॉइंट छूटेगा भी नहीं, ठीक ना। अगला देखिएगा, हड़प्पा सभ्यता के बारे में मैंने कुछ और भी अन्य महत्वपूर्ण जानकारियां आप लोगों के लिए लाया है, तो उसे भी समझने का प्रयास कीजिएगा। जो ये सभ्यता थी इसका समूचा क्षेत्र एक त्रिभुज के आकार का पूछा जाता है, ऑब्जेक्टिव में पूछ दिया जाता है आपसे प्रश्न कि बताइए इस सभ्यता का आकार कैसा था, तो त्रिभुजाकार था। और इसका पूरा क्षेत्रफल लगभग दोस्तों बारह लाख निन्यानवे हजार छः सौ वर्ग किलोमीटर, यानी कि तेरह लाख वर्ग किलोमीटर में चार सौ वर्ग किलोमीटर कम। तो याद रखिएगा कैसा था हड़प्पा सभ्यता, कैसा था, त्रिभुजाकार था, क्षेत्रफल कितना था बारह निन्यानवे छः सौ वर्ग किलोमीटर। अब तक इस सभ्यता के अवशेष कौन कौन से रहे, तो पाकिस्तान के पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान आपका, भारत के पंजाब, गुजरात, राजस्थान, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, जम्मू कश्मीर के भागों में पाया जा चुका है। देखिए जब इस सभ्यता का खोज हुआ था 1921 ईस्वी में, जब इस सभ्यता का 1921 ईस्वी में खोज हुआ तो याद रखिए उस समय जो अपना देश था वो आज़ाद नहीं हुआ था, यानी कि भारत और पाकिस्तान दोनों एक ही में थे। लेकिन जब भारत का बंटवारा हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में, तो ये जो मोहनजोदड़ो था वो पाकिस्तान के अभी लरकाना जिले में, लरकाना प्रांत में अभी वर्तमान टाइम एट प्रेजेंट टाइम स्थित है। क्लियर? तो ये ध्यान रखेंगे। अगला देखिए, हड़प्पा सभ्यता के बारे में अन्य महत्वपूर्ण जानकारियां में सबसे इंपॉर्टेंट जानकारी बता रहा हूं, ऑब्जेक्टिव प्रश्न के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इस सभ्यता का सर्वाधिक पूरा स्थल दिशाओं के आधार पर, तो पश्चिमी पूरा स्थल पश्चिम में आपका सुतकांगेडोर है जो कि बलूचिस्तान तक फैला है। देखिए वेस्ट में। पूर्वी स्थल में आपका आलमगीरपुर है जो कि मेरठ उत्तर प्रदेश ईस्ट में है आपका। उत्तरी स्थल में मांडा है, जम्मू कश्मीर नॉर्थ आपका हो गया। दक्षिणी स्थल में दायमाबाद महाराष्ट्र हो गया। आप इस, इस तरह से भी पढ़ सकते हैं, साउथ नॉर्थ करके आप अपना माइंड में इसको डाल सकते हैं। क्लियर? अगला देखिएगा, देखिए हड़प्पा वासियों के निर्वाह के तरीके कृषि, पशुपालन और शिकार के द्वारा वो लोग अपने जीवन का निर्वहन करते थे। ऐसे भी मैंने आपको बताया ना कि सबसे जो प्राचीन, जब प्राचीन मतलब पुराने की हम लोग बात करें, आदिम काल की बात करें, तो लोगों के पास जीने का जो तरीका था वो आखेटन ही था, पशुपालन ही था, शिकार ही था। बाद में पशुपालन आया था, उससे पहले तो आखेटन था, लोग शिकार ही करते थे। तो अब समझिएगा, कृषि शिकार हड़प्पा काल में सिंधु और उसकी सहायक नदियों के द्वारा हर साल लाई गई उपजाऊ जलोढ़ मिट्टी से कृषि का कार्य काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता है। पंजाब में जलोढ़ मिट्टी की मात्रा बहुत ज़्यादा है, अभी ध्यान रखिएगा। तो देखिए, तो हड़प्पा काल में सिंधु और उसकी सहायक नदियों के द्वारा जब भी बाढ़ आता था तो एक जगह की मिट्टी दूसरे जगह, तो जलोढ़ मिट्टी की जो कृषि के कार्य में काफ़ी महत्वपूर्ण इसको माना जाता था। क्लियर। उपजाऊ मैदानों में मुख्य रूप से गेहूं और जौ की खेती की जाती थी और तब तक और मतलब अब तक बताई जा रही है, अब कुछ ज़्यादा हुआ है, नौ फसलों की पहचान की गई थी। वो नौ फसल आपके हैं चावल जो कि गुजरात के लोथल से, और दो किस्म के गेहूं, तीन किस्म के कपास, खजूर, तरबूज आदि, ये सब। इसके अतिरिक्त आपके मटर, सरसों, तिल की खेती भी होती थी, ये सब बतलाया जाता है। तो देखिए, कृषि पशुपालन में मैंने आपको बतलाया कि जो नदी होती थी, नदी से जलोढ़ मिट्टी आता था, जलोढ़ मिट्टी जो होता है उपजाऊ मिट्टी होता है, तो इसमें कृषि किया जाता था, कृषि कार्य के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण था। उपजाऊ मैदान में मुख्य रूप से आपके गेहूँ, जौ, ये सब की खेती की जाती थी। लेकिन दोस्तों एक जो आपका फसल है, आपका अभी पढ़ेंगे हम लोग, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट फसल था आपका। गुजरात लोथल में खुदाई से धान एवं बाजरे की खेती के अवशेष भी मिले हैं। देखिए, लोथल से आपके धान एवं बाजरे की खेती के अवशेष मिले। कहाँ से? धान एवं बाजरे की खेती के अवशेष लोथल से मिले हैं। एनसीईआरटी का पॉइंट है, ध्यान रखिएगा। ऑब्जेक्टिव माना जाता है कि हड़प्पा सभ्यता के लोगों ने सबसे पहले कपास को उगाना शुरू किया था और जो हड़प्पा सभ्यता के निवासी जो थे दोस्तों, वो कपास उपजाने में मतलब निपुण थे, ठीक ना, वो कपास उपजाने में निपुण थे। हड़प्पा सभ्यता के निवासी कई प्रकार के पेड़ पौधों से प्राप्त उत्पाद और जानवरों, जिनमें मछली भी शामिल थी, उससे भोजन प्राप्त करते थे। देखिए, ये सब एनसीईआरटी का डायरेक्ट जो है आपका एक्सरसाइज का प्रश्न है। एनसीईआरटी में पूछा है आपका कि हड़प्पा सभ्यता में बताइए लोगों की कृषि कृषि मतलब किस तरह से निर्वहन करते थे अपने जीवन का। हड़प्पा सभ्यता स्थलों में जानवरों की हड्डियों के भी अवशेष मिले हैं, जिसमें मवेशी, भेड़, बकरियां, सुअर इत्यादि की हड्डियां शामिल थी एवं इन जानवरों को लोग पाला भी करते थे, ठीक है, तो लोग पालते भी थे। क्लियर। तो हड़प्पा सभ्यता में ये सब जो थे वो आपके पालतू थे और साथ साथ इनका जो है वो हड्डी अवशेष भी मिला है, तो ध्यान रखिएगा। अगला देखिए, हड़प्पावासी के निर्वहन के तरीके मतलब किस तरह से अपने जीवन का यापन करते थे। उसी टर्म्स में अगला पहलू हमारा है कि कुछ जंगली जानवर बराह यानी सुअर, सुअर को ही बराह कहा जाता है, हिरन तथा घड़ियाल, घड़ियाल मगरमच्छ टाइप का होता है, कि हड्डियां भी मिली है। और इस बात में मतभेद है कि हड़प्पा निवासी स्वयं जानवरों का शिकार करते थे या फिर अन्य, जैसे अभी के टाइम में हम लोग कैसे चिकन का हम लोग शिकार करते हैं, नहीं ना, क्या करते हैं हम लोग जाते हैं दुकान से लेकर आते हैं। अगर किसी को खाना हुआ गॉट यानी कि जिसको देहात भाषा में हम लोग के यहाँ खसी कहा जाता है, खाना हुआ तो क्या करता है, जाता है लोग मार्केट से लेकर आता है। तो ये मतलब मैंने आपको क्या बोला था, ये क्या है, ये सब एक साक्ष्य के आधार पे लिखा गया है, मनगढ़ंत कहानी है, मतलब देखा गया जिसके आधार पे किया गया, मतलब देखा गया कि नहीं इसका ऐसा लग रहा है सिचुएशन, मतलब इन चीज़ों के बारे में है तो है। तो वहाँ पे पाया गया है इन सब मिले हैं, जंगली जानवर ये सब मिले हैं, लेकिन इसका मतलब अभी कोई ये क्लियर नहीं हो पाया है कि आखिरकार जो हंट्समैन से इनका मांस लोग प्राप्त करते थे या खुद शिकार करते थे, ठीक है, ये क्लियर नहीं है। पक्षियों में मछलियों के भी अवशेष देखने को मिले हैं, पक्षियों और मछलियों के भी अवशेष देखने को मिले हैं। लोथल एवं रंगपुर से घोड़े की मरण मूर्तियां के अवशेष मिले हैं। सुरकोटरा से घोड़े के अस्थि पंजर मिले हैं। देखिए सब याद करना है, मुझे सब याद है, मुझे सब याद है कि लोथल रंगपुर से घोड़े की मरण मूर्तियां मिली हैं, सुरकोटरा से घोड़े के अस्थि पंजर मिले हैं, और पक्षी जैसे बंदर, खरगोश, हिरन, तोता, उल्लू, इन सब के अवशेष जो हैं वो खिलौने मूर्तियों के रूप में भी मिले हैं। तो ऐसा माना जाता है कि इन सब का भी अस्तित्व कहीं ना कहीं था आपका हड़प्पा सभ्यता में, याद रखिएगा। देखिए क्या क्या, तो लोथल एवं रंगपुर से घोड़े की मृण मूर्तियां और सुरकोटरा से घोड़े के अस्थि पंजर स्केलेटन के अवशेष मिले हैं। क्लियर। अगला देखिएगा, हड़प्पा सभ्यता में कृषि प्रौद्योगिकी के बारे में बात की जा रही है। ऐसा माना जाता है कि हड़प्पा में मोहरों में वृषभ यानी बैल की जानकारी भी मिली है, यानी हड़प्पा सभ्यता के लोग खेत जोतने के लिए बैल का इस्तेमाल भी किया करते थे। यही फोटो था, मन किया तो मैंने लगा दिया यहाँ पे। इसी तरह खेत जोतने के लिए हलों का प्रयोग होता था। साथ ही चोलिस्तान पाकिस्तान के कई स्थलों और बनावली हरियाणा से मिट्टी के बने हल प्रतिरूप नमूना मिले हैं। और ध्यान रखिएगा, मैं तो पढ़ा ही दे रहा हूँ, लेकिन एक बार आप खुद से भी इसको पढ़िएगा। जब एनसीईआरटी पढ़िएगा तो आपको लगेगा कि नहीं जो मैंने पढ़ाया था वो आप लोग पूरे अच्छे तरीके से इसको समझ चुके हैं। क्लियर? हाँ ठीक है। तो इसी तरह खेत जोतने के लिए हलों का प्रयोग होता था। साथ ही चोलिस्तान पाकिस्तान के कई स्थलों और बनावली हरियाणा से मिट्टी के बने हल के प्रतिरूप का नमूना मिला है। देखिए कहाँ से, मैं बार बार बोल रहा हूँ, इसको ध्यान रखिएगा। पाकिस्तान के कई स्थलों और बनावली जो कि अभी हरियाणा में है, मिट्टी के बने हल का प्रतिरूप मिला है। कहाँ से? बनावली से मिट्टी के बने हल का प्रतिरूप मिला है। पुरातात्विक को कालीबंगा राजस्थान नामक स्थान पर जुते हुए हलों के साक्ष्य भी मिले हैं। ठीक है, कालीबंगा जो कि वर्तमान टाइम में राजस्थान हमारे यहाँ भारत में है, तो यहाँ से हलों के साक्ष्य भी मिले हैं। तो याद रखिएगा। देखिए मैंने आपको क्या बताया, यहाँ पर हरियाणा में मिट्टी के बने हल मिले हैं और कालीबंगा से भी आपको क्या हुए हैं, हलों के साक्ष्य मिले हैं। अगला देखिएगा, हड़प्पा सभ्यता में कृषि प्रौद्योगिकी। अब कृषि के बारे में बात की जा रही है कि कृषि प्रौद्योगिकी क्या था, कैसा था हड़प्पा सभ्यता में। तो इससे देखिए कहा जाता है कि इस खेत में हल रेखाओं के दो समूह एक दूसरे को समकोण पर काटते हुए दर्शाए गए हैं, जिससे यह पता चलता है कि एक साथ दो अलग अलग फसलें उपजाई जाती थी। कैसे हम लोग आड़ी बांध के अगल अगल करते हैं, जैसे दो फसल अगर आपको बोना है, पूरा का पूरा ये अपना खेत है, तो इसमें ऐसे करते हैं समकोण, यही तो हुआ जी, हुआ ना समकोण। तो याद रखिए हड़प्पा के लोग लकड़ी के हत्थों में बिठाए हुए पत्थर के फलकों का प्रयोग भी करते थे। पत्थर के, जैसे अभी के टाइम में हम लोग कुल्हाड़ी देखते हैं तो यहाँ पर कहा है कि पत्थर के फलकों का प्रयोग करते थे, जस्ट लाइक कुल्हाड़ी का ही उसमें पत्थर रहेगा और क्या। हड़प्पा स्थल अर्ध शुष्क, क्योंकि देखिए हड़प्पा सभ्यता में लोहे के बारे में ज्ञान नहीं था, इसीलिए पत्थर की यहाँ पर बात की जा रही है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। हड़प्पा स्थल अर्ध शुष्क क्षेत्र, जिसको अंग्रेजी में बोले तो सेमी एरिड रीजन में स्थित है, जहां कृषि के लिए सिंचाई की आवश्यकता पड़ती होगी। और अफगानिस्तान में सोतघुई नामक हड़प्पा स्थल से नहरे के भी कुछ अवशेष जो हैं आपके मिले हैं, तो नहर के अवशेष आपके सोतघुई से मिले हैं, क्लियर। इसके अलावा धौलावीरा गुजरात में भी मिले जलाशयों का प्रयोग कृषि के लिए जल संचय प्रयोग में लिया जाता होगा, ठीक ना। तो देखिए धौलावीरा से आपके क्या हो जलाशय के आ, मतलब प्रयोग किया गया है। कहा जाता है कि वहाँ पर सेमी एरिड रीजन था, यानी कि सिंचाई के लिए पानी की आवश्यकता भी पड़ती थी, जिसके लिए जल को संचय करके रखा जाता था, ठीक है। अगला देखिए आ गए हम लोग मुख्य टॉपिक पे, हड़प्पा सभ्यता पे। हड़प्पा सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी दोस्तों। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट अभी अब यहाँ पर बोला गया है, हड़प्पा सभ्यता कैसी सभ्यता थी, तो हड़प्पा सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी और इसका कारण यही था कि यहाँ पर जो शहरी केंद्र थे वह काफ़ी विकसित डेवलप माने जाते थे। अभी हम लोग कहते हैं ना कि हम लोग विकासशील हैं ये वो, आज से मतलब समझ लीजिए अभी मैंने जोड़ कर आपको बताया था उतना साल पहले मतलब हमारा भारत कितना विकसित था जी, बहुत ज़्यादा विकसित था, था कि नहीं। सबसे पहले जो खोजा गया स्थल था उसका नाम हड़प्पा था, लेकिन सबसे अधिक प्रसिद्ध पूरा स्थल वह था वो मोहनजोदड़ो। देखिए सबसे पहले खोजा गया स्थल हड़प्पा, लेकिन सबसे अधिक प्रसिद्ध कौन, तो मोहनजोदड़ो। इस पर एक फिल्म भी बना है ऋतिक रोशन का, आप देखिएगा तो पूरी कहानी को अच्छे से समझ आएगा, उसमें बहुत अच्छे से चित्रण किया गया है। और देखिए ये ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है कि हड़प्पा सभ्यता कैसी सभ्यता थी, तो नगरीय सभ्यता थी, तो ये ध्यान दीजिएगा। अगला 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 पॉइंट यहाँ पर देखिए, तो इस आधार पर हड़प्पा संस्कृति को दो महत्वपूर्ण केंद्र माने गए, पहला तो आपका हड़प्पा और दूसरा तो आपका मोहनजोदड़ो, जिसमें मोहनजोदड़ो के बारे में हमें एनसीईआरटी में भर भर के पढ़ना है। अभी हम लोग आगे पढ़ेंगे तो देखेंगे पूरा स्थल किसे कहते हैं। बार बार ये शब्द आ रहा था तो इसीलिए मैंने यहाँ पे लिख दिया है कि आखिरकार पूरा स्थल यानी कि हिस्टोरिक साइट जो होता है वो क्या होता है। तो पूरा स्थल उस स्थान को कहते हैं जहाँ औजार, बर्तन और इमारतें जैसी वस्तुओं के अवशेष मिलते हैं और ऐसी वस्तुओं का निर्माण लोगों ने अपने काम के लिए किया था और बाद में उन्हें वहीं छोड़ गए या जमीन के ऊपर, अंदर और कभी कभी समुद्र नदी के तल पर भी पाए जाते हैं। वही मैंने आपको बोला था ना, ये पुरातत्व का ही मतलब एक तरह से रूप है। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं भैया। मोहनजोदड़ो खोजकर्ता, तो देखिए आ गया ना, अभी मैंने आपको बोला हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के बारे में इस चैप्टर में पूरा आपको पढ़ना है। तो देखिए मोहनजोदड़ो खोजकर्ता इसके कौन थे, राखल दास बनर्जी। 1922 ईस्वी में इन्होंने इसका खोज किया था। हड़प्पा की खोज कब हुई, चैट सेक्शन में लिखिए, 1921 ईस्वी में। किसने किया था, राखल दास बनर्जी ने। तो मोहनजोदड़ो जिसका अर्थ है मृतकों का टीला यानी कि मुर्दों का टीला, यह सबसे प्रसिद्ध पुरास्थल है। सबसे पहले खोजा गया स्थल आपका हड़प्पा था। सबसे प्रसिद्ध आपका पुरास्थल आपका मोहनजोदड़ो, लेकिन सबसे पहले अगर खोजा गया बात किया जाए तो सबसे पहले कौन खोजा गया था, हड़प्पा।
मोहनजोदड़ो की खोज 1922 में राखलदास बनर्जी ने किया था और यह पहले भारत में था। उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद पाकिस्तान से अलग होने के बाद पाकिस्तान प्रांत के लरकाना जिले में स्थित है। बता दिया है ऑलरेडी सारे कंसेप्ट को, बस मैंने लिख दिया कि ताकि आप नोट्स बनाएं, या क्योंकि एनसीईआरटी पढ़ना आपके लिए सक्षम नहीं, आप नहीं पढ़ पाते होंगे। एनसीईआरटी में बहुत सारी बातें हैं जी, उसका मैंने निचोड़ डाला, लेकिन आप एनसीईआरटी पढ़ के तो देखिए, एक पॉइंट भी आपको ऐसा नहीं लगेगा कि जो मैंने नहीं पढ़ा। सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को यहाँ पर टेकअप कर लिया गया है। क्लियर। मोहनजोदड़ो खोजकर्ता राखालदास बनर्जी उन्नीस सौ बाईस। मोहनजोदड़ो जो कि एक शहरी केंद्र था, यह दो भागों में विभाजित, एक छोटा भाग जिसे दुर्ग कहा गया और दूसरा निचला भाग जिसे निचला शहर किया गया। देखिए यहाँ पर याद रखिए, दुर्ग किसे कहा गया, तो मोहनजोदड़ो जो था वो दो भागों में विभाजित था। मोहनजोदड़ो दो भागों में विभाजित था और एक जो छोटा भाग था उसे दुर्ग कहा गया था। ध्यान रखिएगा, छोटे भाग को क्या कहा गया था, तो छोटे भाग को दोस्तों वो दुर्ग कहा गया था, बार बार पूछता है। और दूसरा जो था आपका निचला शहर, जिसे निचला शहर ही कहा जाता था, लोवेस्ट सिटी या लोवेस्ट टाउन। दुर्ग के ऊंचाई का कारण यह था कि यहाँ की संरचनाएं कच्ची ईंटों के चबूतरों पर बनी हुई थी। कच्ची ईंट का पहले फर्श लगा दिया गया, उस पर उसकी संरचनाएं बनी हुई थी, इसलिए दुर्ग जो था वो ऊंचाई पे था। और दुर्ग के दुर्ग को दीवारों से घेरा गया था, अर्थ है इसे निचले शहरों से अलग किया गया था। दीवार से घेर कर निचला शहर भी दीवार से घेरा गया था, यानी निचले शहर को भी अलग किया गया था। तो देखिए मोहनजोदड़ो को, मोहनजोदड़ो जो केंद्र था उसको दो भागों में विभाजित किया था, एक आपका दुर्ग हो गया और एक आपका निचला शहर हो गया। क्लियर। अगला देखिएगा, संभावना है कि दुर्ग पर ऐसी संरचनाओं के साक्ष्य मिले हैं जहां विशिष्ट सार्वजनिक प्रयोजन किए जाते थे। जैसे में सार्वजनिक प्रयोजन क्या होता है, जिसका उपयोग पूरा का पूरा वहां का जनता करे, सार्वजनिक मतलब सभी के लिए है, ठीक है। तो सार्वजनिक प्रयोजन के लिए किए जाते थे। जैसे माल गोदाम आपके हो गए, माल गोदाम एक ऐसी विशाल संरचना जो कि ईंटों से बना था, जिस उसके भी साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, जबकि ऊपरी हिस्से जो कि लकड़ी के बने थे बहुत पहले नष्ट हो गए थे। यानी कि माल गोदाम भी आपके कहाँ में है, तो दुर्ग में। और दुर्ग को सीटाडेल के नाम से भी जाना जाता है अंग्रेजी में, और एग्जाम में भी कभी कभी दुर्ग ना लिखकर सीटाडेल लिख देता है, तो ध्यान दीजिएगा, दुर्ग ना लिख के सीटाडेल भी लिख देता है। अगला पॉइंट देखिएगा, विशाल स्नानागार भी आपके दुर्ग में पाए गए हैं। वही ना बोलता है कि मोहनजोदड़ो में विशाल स्नानागार की विवेचना करें, तो यही सब तो होता है, माल गोदाम की विवेचना करें। तो विशाल स्नानागार आंगन में बना एक आयताकार रेक्टेंगल जलाशय टैंक था जो चारों ओर एक गलियारे से घिरा हुआ था। मतलब ये स्नानागार जैसे भी हम लोग कैसे बाथरूम बनाते हैं उसी तरह से था, और ये चारों ओर से क्या था, तो गलियारों से घिरा हुआ था। जलाशय के तल तक जाने के लिए इसके उत्तरी और दक्षिणी भाग में दो सीढ़ियाँ भी बनाई हुई थी। जैसे अभी हम लोग नहीं देखते हैं छठ पूजा वगैरह में जाते हैं तो वो बाहर में होता है, लेकिन ये क्या कर रहा है कि आंगन में ही बना होता था। जलाशय के किनारों पर ईंटों को जमाकर रखा गया था और जलाशय का पानी एक बड़े नाले में बह जाया करता था। मतलब जब पानी गंदा हो गया तो बढ़ गया, बह गया, उसको बहा दिया जाता था, उसके लिए अलग से उसमें वहाँ पे व्यवस्था किया गया था। ठीक है, अगला देखिएगा, दुर्ग के बारे में, और इसके उत्तर में एक गली के दूसरे और एक छोटी संरचना थी जिसमें आठ स्नानागार बनाए गए थे। इससे पता चलता है कि इसका प्रयोग किसी विशेष प्रकार के अनुष्ठान के नाम के लिए किया जाता होगा। मतलब कभी-कभी जैसे कैसे हम लोग गंगा स्नान वगैरह ये सब करते हैं, तो उस तरह का कोई रीति रिवाज चलता होगा तो उसमें लोग इसका उपयोग करते होंगे, ये बात यहाँ पे कही गई है। अब जो निचला शहर दुर्ग के बारे में आपने क्या जाना, दुर्ग में आपके क्या थे, तो दुर्ग में आपके विशाल स्नानागार के अवशेष मिले हैं। विशाल स्नानागार के बारे में आपको पता चलता है। निचला शहर जो है दोस्तों लोअर टाउन है दोस्तों, लाइट इतना झिकझिक कर रहा है ना, लोअर टाउन है दोस्तों। निचला शहर दुर्ग के मुकाबले अधिक बड़े क्षेत्र में फैला हुआ था और इसे भी दीवारों से घेरा गया था। निचला शहर को भी दीवार से घेरा गया था। यहाँ पर कई भवन ऊंचे चबूतरे पर बनाए गए थे और यह जो चबूतरा थे वो नींव का काम करते थे, यानी कि चबूतरा नींव, जैसे कैसे हम लोग अभी के पिलर बनाते हैं तो नीचे खनते हैं, या जब घर बनता है तो नीचे खनाता है, नीचे गड्ढा खोदा जाता है, उससे वहाँ से ईंटें, ईंट जो होता है वो जोड़कर, जिसे हम लोग दावा कहते हैं अंग्रेजी में, हिंदी में। ऐसा प्रतीत होता है कि पहले बस्ती का नियोजन किया गया, मन पहले बस्ती का एक नियोजन मतलब संरचना पहले बना लिया गया, घर बनाने के पहले नक्शा हम लोग निकालते हैं उसी तरह से, और उसके बाद उसका कार्य शुरू किया गया। देखिए जल निकासी व्यवस्था जो बात की जाती है हड़प्पा सभ्यता में, यानी कि वही जो मोहन मोहनजोदड़ो में, तो जल निकासी व्यवस्था के बारे में हड़प्पा सभ्यता की अनूठी विशेषताओं में जल निकासी प्रणाली भी शामिल है और सड़कों और गलियों को लगभग ग्रिड पद्धति में बनाया गया था। ग्रिड पद्धति जो होता है एक दूसरे को समकोण पे काटता है, उसी को ग्रिड पद्धति कहा जाता है। ऐसा प्रतीत होता है कि पहले नालियों के साथ गलियों को बनाया गया था और फिर उनके अगल बगल में आवासों का निर्माण किया गया था। पहले क्या किया गया था, नालियों के साथ गलियों को बनाया गया था, ठीक है, और बाद में फिर घर का निर्माण किया गया और इसके साथ ही घरों के गंदे पानी को गलियों की नालियों से जोड़ा गया था। इस कारण प्रत्येक घर की काम कम से कम एक दीवार को गली से सटा होना आवश्यक माना जाता था। मतलब कि गली में नली बना दिया गया और फिर बाद में घर बना, और जितने भी घर के नाली होते थे उन सभी नालियों को क्या किया, गली में, मतलब जो घर होता था उसका दीवार गली से सटा हुआ रहता था और गली से सटा होता था, और जितने भी घर के कचरा वाला नदी वाला पानी रहता था वो सब नाली में डाल दिया जाता था। क्लियर? तो ये ध्यान रखिएगा, ये यहाँ पर कह रहा है। सब सिंपल सा भाषा मैंने दिया, खुद से भी पढ़िएगा ना तो समझ जाइएगा, लेकिन एक्सप्लेन मुझे करना ही पड़ेगा। मोहनजोदड़ो के निचले शहर में आवासीय भवन थे। देखिए निचले शहर में आवासीय भवन थे, गृह स्थापत्य कला की बात हो रही है। यहाँ के आवास में एक आंगन और उसके चारों ओर कमरे बने थे। आंगन खाना बनाने और कताई करने के काम में आता था। आंगन किस लिए? खाना बनाने और कताई करने के लिए। साथ ही यहाँ पर निजता, प्राइवेसी का भी ध्यान रखा जाता था। मतलब आंगन इस तरह से बनाया गया था, ये नहीं कि डायरेक्टली कोई चला गया आ, या बाहर से कोई डायरेक्ट आपके दरवाजे से उसको आंगन को देख सकता है, ऐसा नहीं था। मतलब उसको प्राइवेसी यानी निजता को ध्यान में रखते हुए बनाया गया था। भूतल पर बनाए दीवारों में खिड़कियाँ नहीं होती थी। मुख्य द्वार से कोई घर के अंदर या आंगन को नहीं देख सकता था।
यानी कि जो बाहर का जो मेन दरवाज़ा है वहाँ से आप घर के आंगन को नहीं देख सकते हैं डायरेक्टली, क्या लड़कियाँ कर रही हैं, क्या औरतें कर रही हैं, कुछ भी नहीं आप देख सकते हैं। हर घर में अपना एक स्नाना घर होता था जिसमें ईंटों का फर्श होता था, मतलब ईंटा नीचे बिछाया रहता था। स्नान घर का पानी नाली के जरिए सड़क वाली नली में बहा दिया जाता था। कुछ घरों में छत पर जाने के लिए सीढ़ियाँ भी बनाई जाती थी। कई घरों में कुएं भी मिले हैं जो कि एक कमरे में बनाए जाते थे, जिससे बाहर से आने वाले लोग भी पानी पी सकें। ठीक है, तो ऐसा भी व्यवस्था था वहाँ पे। ऐसा अनुमान लगाया गया है कि मोहनजोदड़ो में कुआं की संख्या लगभग 700 के करीब थी। मतलब सोचिए ना क्या मतलब कितना अच्छा गृह स्थापत्य कला था भाई उन लोगों का। घर में स्नान स्नान घर बना हुआ है, सब चीज़ बना हुआ है, प्लस में आंगन भी इस तरह से बना हुआ है, कोई बाहर से डायरेक्ट देखे ना, मतलब हर चीज़ का सुविधा इन लोगों ने कर रखा था। एक तरह से कहिए कि बहुत ही विकसित सभ्यता थी, बहुत ही विकसित सभ्यता थी। आज हम लोग इतना उपाय कर लेते हैं दोस्तों, इतना उपाय कर लेते हैं, फिर भी न थोड़ा सा बरसात होता है पूरा पानी भर जाता है। मतलब कुछ कितना भी कर लेते हैं लेकिन नहीं हो पाता है। लेकिन इन लोगों का देखिए कि इतने साल पहले की कहानी है और किस तरह से ये लोग रहते थे। तो इस तरह से आज की इस क्लास में लगभग क्लास भी हो गई है ज़्यादा देर तक, तो बच्चे बहुत देर तक क्लास भी किए हैं और लगभग एक पूरा का पूरा मतलब दो पार्ट में मैंने इस चैप्टर को बांटा है, दो वीडियो मैं करूँगा, तो एक वीडियो का ये चैप्टर पूरा हो गया है और इसमें मैंने आपको बहुत सारी बातें बताई। चलिए थोड़ा सा इसको हम लोग रिवीजन करते हैं। तो रिवीजन के टर्म्स में यही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टर्म्स ये था कि हड़प्पा सभ्यता जो थी वो एक नगरीय सभ्यता थी, शहरी सभ्यता थी, कपास इसका प्रमुख जो था इसमें फसल था। फिर आपको याद रखना है दोस्तों इसका जो क्षेत्रफल था बारह निन्यानवे छः सौ वर्ग किलोमीटर था, ठीक है, ये सब याद रखिएगा। फिर आपको ये भी याद रखना है कि हड़प्पा का खोज 1921 में राय बहादुर दयाराम साहनी द्वारा किया गया। मोहनजोदड़ो का खोज जो हुआ 1922 में राखलदास बनर्जी के द्वारा किया गया। बहुत सारे अवशेष के बारे में, इसके स्नानागार के बारे में, मालगोदाम के बारे में, दुर्ग के बारे में, निचला शहर के बारे में, गृह स्थापत्य कला के बारे में, कृषि के बारे में, किस तरह से अपने जीवन का निर्वहन करते थे हड़प्पावासी लोग। तो इस तरह से इतने अच्छे अच्छे कंसेप्ट के साथ बहुत ही आसान भाषा में, सरल भाषा में मैंने इस चैप्टर को आपको समझाने का प्रयास किया। तो इस चैप्टर मतलब इस वीडियो में हम लोगों ने इस चैप्टर का मतलब हाफ पार्ट खत्म कर लिया, ठीक है। तो अगले क्लास में जब हम लोग मिलेंगे तो ये चैप्टर हमारा फुल फिनिश हो जाएगा। उसके बाद हम लोग इसके ऑब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव सारे प्रश्नों करेंगे। तो ध्यानपूर्वक देखते जाइए और कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए कि आपको वीडियो समझ में आई, कैसा लगा वीडियो। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों हम लोग अगले क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।